डिफरेंस बिटवीन वाले आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Active Immunity और Passive Immunity, ये दोनों में डिफरेंसेस होते क्या है। लेकिन इसके लिए सबसे पहले हमें ये जानना चाहिए कि Active और Passive Immunity ये दोनों ही इम्यूनिटी एक्वायर्ड इम्यूनिटी के टाइप होते हैं, यानी कि Active और Passive Immunity जन्म से ही अपने बॉडी के अंदर प्रेजेंट नहीं होते। मतलब कि ये इम्यूनिटी या तो ज़रूरत के हिसाब से डेवलप होती है या फिर हमें इसे डेवलप करना पड़ता है। तो अभी हम बात करते हैं कि Active और Passive Immunity में डिफरेंस क्या होता है। तो Active Immunity वो इम्यूनिटी होती है जो डेवलप होने के बाद में लाइफ टाइम के लिए अपने बॉडी के अंदर प्रेजेंट रहती है, और Passive Immunity वो इम्यूनिटी होती है जो अपने बॉडी के अंदर डेवलप होने के बाद में कुछ समय के लिए ही अपने बॉडी में रहती है, जैसे कि कुछ हफ्तों के लिए हो सकता है, कुछ महीने या शायद कुछ सालों के लिए अपने बॉडी में ये Passive Immunity रह सकती है, लेकिन लाइफ टाइम के लिए Passive Immunity अपने बॉडी में नहीं रहती। और क्योंकि Active और Passive Immunity एक्वायर्ड इम्यूनिटी के टाइप है, मतलब कि ये या तो डेवलप हो गया ज़रूरत के हिसाब से या फिर हमें डेवलप करना पड़ेगा। तो अभी हम ये देखते हैं कि Active और Passive Immunity डेवलप होते कैसे अपने बॉडी के अंदर, उसमें क्या डिफरेंस है। तो Active Immunity की हम बात करें तो वो कब डेवलप होता है, जब कोई भी एंटीजन जैसे कि बैक्टीरिया, वायरस, फॉरेन बॉडीज कोई भी हो, जर्म्स हो, वो जब अपने बॉडी के अंदर एंटर होता है तो उसके रिस्पॉन्स में अपनी बॉडी एंटीबॉडीज़ को बनाती है, तब जाके Active Immunity डेवलप होती है। और हम Passive Immunity की बात करें तो Passive Immunity में एंटीबॉडीज़ डायरेक्टली किसी एक्सटर्नल सोर्स से हमारे बॉडी के अंदर डाले जाते हैं और इस तरीके से हमें Passive Immunity मिलती है। तो यहाँ पे एक चीज़ हम समझ सकते हैं कि Active Immunity में होता क्या है कि अपनी बॉडी पहले उस एंटीजन को आइडेंटिफाई करेगी, रिकॉग्नाइज करेगी और उसके अकॉर्डिंग जो भी एंटीबॉडीज़ चाहिए वो बनाएगी। लेकिन Passive Immunity में ऐसा नहीं होता। Passive Immunity में एंटीबॉडीज़ डायरेक्टली हमें मिलती है। तो इसलिए Active Immunity में क्या होता है कि इम्यूनोलॉजिकल मेमोरी होती है, क्योंकि वो याद भी रखता है कि कौन सा एंटीजन बॉडी के अंदर एंटर हुआ था। लेकिन Passive Immunity में ऐसा नहीं है और इसलिए Passive Immunity में इम्यूनोलॉजिकल मेमोरी नहीं होती। और इसी से एक चीज़ हम और भी समझ सकते हैं कि Active Immunity उसको डेवलप होने में समय लगता है, वो तुरंत इमीडिएटली डेवलप नहीं होती। लेकिन Passive Immunity इमीडिएटली डेवलप होती है क्योंकि वहाँ पे डायरेक्टली एंटीबॉडीज़ हमें मिलती है। वहाँ पे अपने बॉडी को या फिर अपने इम्यून सिस्टम को ज़्यादा काम नहीं करना पड़ता रिकॉग्नाइज या आइडेंटिफाई करने के लिए एंटीजन को। तो अब तक की सारी चीज़ों में हमें एक चीज़ समझी होगी कि Active Immunity बहुत ही नेचुरल तरीके से काम करती है और नेचुरल होती है और इसीलिए यहाँ पे इसके कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। और Passive Immunity क्योंकि हमें बाहर से एंटीबॉडीज़ डाली जाती है तो बाहर से वो हमें मिलता है इम्यूनिटी, तो इसलिए यहाँ पे साइड इफेक्ट्स होने के चांसेस होते हैं। हमेशा हो गए ऐसा ज़रूरी नहीं होता, लेकिन साइड इफेक्ट होने के चांसेस होते हैं। तो अभी अगर आपको वीडियो काम को लगा होगा तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना और वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना।